एक संगत द्वारा साझा किया गया वाणी रहित सत्संग। मेरे गुरु जेहा होर कोई ना अग्रेषित सत्संग। एक संगत ने 2016 में कुछ समय के लिए बड़े मंदिर में आना शुरू किया था। वह लगभग तीन महीने के लिए आया था और वह लगभग हर सोमवार को आता था। करीब तीन महीने बाद एक दिन उनकी पत्नी शान ने पंजाब से चेयर कार में दिल्ली से जलंधर जा रही थी। उसकी टिकट प्रतीक्षा सूची में थी, जो रवानगी से एक दिन पहले ही कंफर्म हो गया। जब यह आंटी जलंधर पहुँची तो उसका अपहरण कर लिया गया। चूँकि उसका पति गुरु जी का भक्त था, इसलिए वह पत्नी की सुरक्षित वापसी के लिए प्रार्थना करने के लिए प्रतिदिन बड़े मंदिर आने लगा। सात आठ दिन बाद वह घर लौट आई। अपहर्ताओं ने ये सोचकर उसकी पत्नी का अपहरण कर लिया था कि वह किसी न्यायिक अधिकारी की पत्नी है जिसने उसे टिकट दिया था। ट्रेन रवाना होने से ठीक एक दिन पहले रद्द कर दी गई और संगत की पत्नी ने अपना टिकट कंफर्म करवा लिया। अब जब वह घर वापस आई तो उन्होंने विभिन्न धार्मिक स्थानों पर शुक्राना करने के बारे में चर्चा की। उनके पति ने बताया कि शुक्राना के लिए वे पहले बड़े मंदिर जाएँगे। उसकी पत्नी का उससे कोई संपर्क नहीं था, बल्कि वह इस बात से दुखी थी कि उसका पति पिछले तीन महीने से एक गुरुजी के पास जाने लगा है। सात आठ दिनों के दौरान जब संगत प्रतिदिन बड़े मंदिर में जाती थी तो उसे गुरुजी की तस्वीर मिली जिसे उसने बटुए में रख लिया। उसने अपनी पत्नी को गुरुजी की फोटो दिखाई और वह गुरुजी को देखकर दंग रह गई। उन्होंने कहा, ये वही शख्स है जो जब मैं किडनैपर्स की कैद में थी तो मेरे लिए रोज दो बार खाना लेकर आता था।